सब्सक्राइब करें Shubham lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख। हेलो dear student, पी ब्लॉक के तत्व चैप्टर के पार्ट फाइव वीडियो में आपका स्वागत है। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम फास्फीन पर डिस्कस करेंगे कि बच्चों फास्फीन क्या होता है, फास्फीन का रासायनिक सूत्र क्या होता है, फास्फीन को हम प्रयोगशाला में किस प्रकार से बना सकते हैं और phosphine ke bhautik good, रासायनिक गुण और इसके उपयोग के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सब कुछ सीखने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। तो स्टूडेंट, ये आपके N C E R T book का टॉपिक है और N C E R T book में भी 186 पेज पर दिया गया है। तो चलिए हम लोग देखते हैं फास्फीन क्या होता है। तो सबसे पहले बच्चों हम लोग फास्फीन का रासायनिक सूत्र देखेंगे। तो ये बच्चों रासायनिक सूत्र जो इसका होता है वो होता है पी एच थ्री। ये है बच्चों फास्फीन, पी अर्थात फास्फोरस, एच हाइड्रोजन। तो फास्फोरस का एक अणु और हाइड्रोजन का तीन अणु मिलकर फास्फीन का निर्माण करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर फास्फोरस जो है, इससे ये स्पष्ट होता है कि ये फास्फोरस का यौगिक है। तो फास्फोरस का यौगिक हम लोग पढ़ रहे हैं, हमने नाइट्रोजन के यौगिक को पढ़ा ऑलरेडी, जैसे एच एन ओ थ्री, इस प्रकार के यौगिकों को पढ़ा, ठीक है। तो अब हम लोग फास्फोरस के यौगिक को पढ़ रहे हैं। तो फास्फीन का रासायनिक सूत्र पी एच थ्री होता है, ठीक है। अब बात आती है बच्चों हम इसे बनाएंगे कैसे, इसको हम कैसे निर्मित करेंगे प्रयोगशाला में। तो प्रयोगशाला विधि भी मैं आपको इस वीडियो में अच्छे से समझाऊंगा। तो देखिए क्या है बच्चों, प्रयोगशाला में फास्फीन को सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड का फार्मूला तो आप लोग जानते होंगे एन ए ओ एच, और प्रयोगशाला में फास्फीन को सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड को के अक्रिय वातावरण में सफ़ेद फास्फोरस के साथ उबालकर प्राप्त करते हैं। अर्थात इसमें जो बच्चे बच्चों दिए गए हैं कंपाउंड्स, उसका हम लोग फार्मूला लिखकर रिएक्शन कराएंगे जिससे हमें फास्फीन प्राप्त होगा। तो इसमें क्या-क्या दिया हुआ है, फास्फीन, सोडियम हाइड्रोक्साइड और सफ़ेद फास्फोरस। तो चलिए हम लोग रिएक्शन को देखते हैं, ठीक है। तो रिएक्शन यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं रिएक्शन। तो रिएक्शन में क्या है बच्चों, सबसे पहले आपको लेना है सफ़ेद फास्फोरस। यहाँ पर देखिए सफ़ेद फास्फोरस के साथ उबाला जाएगा, तो सफ़ेद फास्फोरस हम लोग ले लेते हैं पी फोर। ये है बच्चों सफ़ेद फास्फोरस। अभी हम लोग इसका नामकरण भी करेंगे कि कौन सा कौन है और कौन सा यौगिक है, उसका नाम क्या है, ठीक है। तो हम लेंगे बच्चों पी फोर और प्लस हम लोगों को लेना है यहाँ पर देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड, और इसका फार्मूला होता है बच्चों एन ए ओ एच, ठीक है। हमें लेना है सोडियम हाइड्रोक्साइड। और भी हमें एक चीज़ लेना होगा यहाँ पर बच्चों, एक कंपाउंड और लेना होगा, इंपॉर्टेंट कंपाउंड, वो है बच्चों एच टू ओ। अब हमें क्या करना है, इसको रिएक्शन इन तीनों को आपस में उबालना है। देखिए सफ़ेद फास्फोरस के साथ उबालकर प्राप्त करते हैं फास्फीन को, ठीक है, सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड। देखिए सफ़ेद फास्फोरस, सोडियम हाइड्रोक्साइड और जल हमने लिया, जल के साथ ही तो उबाला जाएगा। अब देखिए बनेगा क्या बच्चों, ठीक है, तो बनेगा क्या, दो यौगिक बनेंगे, एक तो बनेगा N A H two P O two, ठीक है, और एक बनेगा जो आपको बनाना था इम्पोर्टेंट जो कंपाउंड है वो है बच्चों पी एच थ्री, ठीक है, ये एक गैस है तो पी एच थ्री बन जाएगा। अब बच्चों इसे हमें बैलेंस करना है, बैलेंस ये रिएक्शन नहीं है। फास्फोरस हमारे पास फोर हैं, यहाँ पर हमारे पास फास्फोरस कितना है, सिर्फ दो फास्फोरस है, ठीक है, एक देखिए यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, ठीक है, तो इसे हम लोगों को बैलेंस करना है। तो बैलेंस करने के लिए आपको इसके मॉलिक्यूल्स जानना आवश्यक है। यहाँ पर एन कितना है बच्चों, एक है, यहाँ पर एन एक है, लेकिन एच टू एच जो है हमारा कितना है यहाँ पर, इस साइड में एक दो तीन, तीन एच है और इधर दो और तीन पाँच एच है, ठीक है। तो हमें अगर इसे बैलेंस करना है बच्चों तो एन ए ओ एच के तीन हमें मॉलिक्यूल लेना होगा और एच टू ओ के भी तीन मॉलिक्यूल लेना होगा। जो आपका बनेगा बच्चों वो इतना बन जाएगा। अब ये आपका जो रिएक्शन है बच्चों ये एकदम बैलेंस है। हम इसका नामकरण करते हैं। देखिए P four plus three N A O H plus three H two O that gives out three N A H two P O two plus P H three. इसमें थ्री वर्ड ज़्यादा आए हैं, आप लोग इसे याद रखिएगा, ऐसे आप लोग अपने माइंड में रख सकते हैं। देखिए ये क्या है बच्चों, ये है आपका सफ़ेद फास्फोरस, नामकरण हम इसका करते हैं सभी का, सफ़ेद फास्फोरस। ये क्या है बच्चों, sodium hydroxide, sodium hydroxide, hydroxide, ठीक है। तो ये है बच्चों दो कंपाउंड आपके इधर। एच टू ओ शायद बताने की आवश्यकता ना हो लेकिन बता देता हूँ बच्चों, ये है आपका वाटर जल, ठीक है। ये क्या है, N H two P O two, ये है बच्चों सोडियम, सोडियम हाइपोफॉस्फाइड, हाइपोफॉस्फाइड, ठीक है। अब बच्चों आपका एक इम्पोर्टेंट जो है वो क्या है बच्चों, ये है बच्चों फास्फीन, जिसे आप लोगों को बनाना था, जिसको आप लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। फास्फीन बन चुका है। तो फास्फीन बनाने के लिए प्रयोगशाला में आपको सफ़ेद फास्फोरस लेना पड़ेगा, N A O H sodium hydroxide के तीन मालिक्यूल लेने पड़ेंगे और जल के तीन मालिक्यूल लेने पड़ेंगे, और आपका क्या बन जाएगा बच्चों प्रोडक्ट में, सोडियम हाइपोफॉस्फाइट के थ्री मॉलिक्यूल और पी एच थ्री आपका फास्फीन बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग चर्चा करते हैं बच्चों भौतिक गुण के बारे में। शायद आप लोगों को इतना समझ में आ चुका हो। तो भौतिक गुण अब हम देखते हैं कि जो ये है बच्चों फास्फीन, इसका भौतिक गुण क्या है। इस प्रयोगशाला विधि को आप याद रखिएगा, हमेशा पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं भौतिक गुण, ठीक है। तो भौतिक गुण में भी बच्चों आपके दो भौतिक गुण यहाँ पर लिखे गए हैं, दोनों को लर्न कर लीजिए, एक ये और एक ये। भौतिक गुण में क्या है बच्चों, ये एक रंगहीन, रंगहीन का मतलब जिसके पास रंग नहीं है, ये इसके पास कोई रंग नहीं है, अर्थात ये एक रंगहीन सड़ी मछली के समान गंध वाली, यानी कि इसका जो गंध है बच्चों वो सड़ी मछली के समान होता है। अगर सूंघ कर देखें इसे फास्फीन को तो सड़ी मछली के समान गंध आती है, ठीक है। और अत्यंत विषैली गैस है। तीन टॉपिक इसमें क्लियर हो गए बच्चों, तीन पॉइंट दिए गए हैं। जो फास्फीन है ये रंगहीन गैस है, सड़ी मछली के समान गंध वाली गैस है और अत्यंत विषैली गैस है, ठीक है। दूसरा देखिए, यह जल में अल्प विलेय है, अर्थात यह जल में कम विलेय है, विलेय का मतलब कम घुलती है, अल्प विलेय, ठीक है। और अगर विलेय होता तो वो ज़्यादा घुलती, ठीक है। तो ये जल में बच्चों अल्प विलेय है। चलिए हम लोग देखते हैं इसके रासायनिक गुण। रासायनिक गुण में हम लोग क्या देखते हैं सिंपली बच्चों, तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। रासायनिक गुण में हम लोग देखते हैं कि ये किससे रिएक्शन करता है और क्या बनाता है। तो हम लोग एक रासायनिक गुण भी इसका यहाँ पर देख लेते हैं, समझ लेते हैं। तो बच्चों हैलोजन अम्लों से जब यह क्रिया करेगा, हैलोजन अम्ल जैसे H C L, H I, H B R, ये जो सी एल है, आई है, बी आर है, ये जो सी एल है बच्चों, आई है और बी आर है, ये सब हैलोजन है। हैलोजन अम्लों से क्रिया करके फास्फीन क्या बनाता है, ठीक है। तो हैलोजन अम्लों से क्रिया करके देखिए फास्फीन हैलोजन अम्लों से क्रिया करके के साथ अपक्रिया करके फास्फोनियम लवण बनाता है। कैसे, तो इसका रिएक्शन हम लोग देख लेते हैं, समझ में आ जाएगा सब कुछ। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं यहाँ पर फास्फीन, ठीक है, फास्फीन और प्लस क्या ले लेते हैं हम लोग, मान लीजिए हमने ले लिया इसी तीनों में से एक ले लिया कोई, एच आई ले लिया, ठीक है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन आयोडाइड तो हमने ले लिया। अब इन दोनों का जब रिएक्शन हमने कराया बच्चों तो बनेगा क्या, तो हमारा बन जाएगा सिंपली पी एच, एच यहाँ से ये वाला इसमें जुड़ जाएगा और आपका जो उत्पाद बन जाएगा वो है बच्चों P H four I phosphonium iodide, ठीक है। तो ये बच्चों जो है फास्फीन हैलोजन अम्लों से क्रिया करके फास्फोनियम लवण बनाता है, फास्फोनियम लवण है, ठीक है। ये है आपका फास्फीन ये है हाइड्रोजन आयोडाइड और ये है फास्फोनियम आयोडाइड, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ चुका होगा क्या फास्फोरस क्या है, प्रयोगशाला विधि, भौतिक गुण, रासायनिक गुण। अब चलिए हम लोग देखते हैं इसका उपयोग कहाँ किया जाता है फास्फीन का, ठीक है। तो उसे भी हम लोग समझ लेते हैं यहीं पर। तो बच्चों हेडिंग है आपका फास्फीन के उपयोग, अर्थात फास्फीन का कहाँ उपयोग किया जाता है, इसको बनाया किस लिए जाता है, ठीक है। तो इसका उपयोग बच्चों धातु के फास्फाइड बनाने में, फास्फाइड जो होते हैं कुछ मेटल्स के, उसे बनाने में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। और समुद्री यात्राओं में होम्स सिग्नलों के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। अर्थात आपको दो उपयोग याद रखने हैं, एक है इसका उपयोग धातुओं के फास्फाइड बनाने में और दूसरा इसका उपयोग समुद्री यात्राओं में होम्स सिग्नल के रूप में किया जाता है। तो आई होप कि आपको ये समझ में आ चुका होगा कि इस फास्फीन क्या है, कैसे बनाया जाता है, भौतिक गुण, रासायनिक गुण और उपयोग, तो सब कुछ समझ में आई हो, मेरी आशा है कि आपको आ चुका होगा। तो अगर आ गया है स्टूडेंट तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो इस वीडियो में स्टूडेंट बस इतना ही, हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए thank you and take care.